तो Aaj Tak पर आप तमाम लोगों का शुक्रिया जो इस वक्त मेरे साथ जुड़े हैं। पिछले कई दिनों से बहुत सारे सवाल आ रहे हैं आफ्ताब और श्रद्धा केस को लेकर। आफ्ताब और श्रद्धा केस हाल के वक्त का एक ऐसा सनसनीखेज केस जिस पे हर एक की निगाहें हैं और इसकी वजह भी है। वजह यह है कि दिल्ली जैसे शहर में एक शख्स करीब 20-22 दिनों तक एक लाश के अनगिनत टुकड़ों को दिल्ली के अलग-अलग इलाकों में फेंकता रहा और उसके बाद जिस जगह वो कत्ल करता उसी घर में छः महीने तक बहुत ही आराम से बैठा रहा। उसे ना भागने का कोई भागने की जल्दबाजी, ना पकड़े जाने का खौफ, और फिर उसके बाद वो पकड़ा जाता है। किस्तों में आपने तमाम कहानियाँ सुनी होंगी, लेकिन आज मैं कोशिश यही है मेरी कि आफ्ताब और श्रद्धा केस है क्या, कब कब कहाँ क्या कुछ हुआ, कैसे इसकी साजिश रची गई, इस कहानी की शुरुआत कहाँ हुई और इस कहानी का अंजाम क्या होगा, वो ज़्यादा ज़रूरी है, वो भी आपके सामने रखने की कोशिश करूँगा। और इस वक्त सईद भाई हमारे साथ एकदम सामने भी दिख रहे हैं, तो आइए सईद भाई, बिल्कुल बैठिए।
Thank you.
तो इत्तेफाक की बात है, देखिए कि सईद साहब भी हमारे साथ हैं और अच्छा है, कम से कम मैं मैं चाहता हूं कि असल में जितने भी मन में सवाल हैं उन सारे सवालों के जवाब आज दे दूं। और अगर सईद साहब यहाँ बैठे हैं तो जैसे आम लोगों के मन में सवाल होते हैं तो हर एक का सवाल होता है, तो जितने भी आफ्ताब और श्रद्धा केस में क्या कहानी है, क्या कुछ हुआ, मैं आपको सिर्फ शुरुआत से बताता हूँ, उसके बाद इसमें सईद भाई को साथ जोड़ता हूँ। पहली चीज़, इस कहानी की शुरुआत, बात 2019 की है, 2019। जो श्रद्धा है उसका परिवार मुंबई से बाहर रहा करता था, आफ्ताब का परिवार भी मुंबई से अलग वसई में रहता है। तो इन दोनों का आपस में कोई मेल जोल नहीं था, दोनों का कोई एक दूसरे को जानते तक नहीं थे। लेकिन 2019 में एक सोशल ऐप के ज़रिए, एक चैटिंग ऐप जो है उसके ज़रिए दोनों पहली बार एक दूसरे को जानते हैं। फिर उसी ऐप के ज़रिए दोनों में दोस्ती होती है, फिर मोबाइल नंबर बदला जाता है। और इसी दौरान में 2019 में श्रद्धा नौकरी की तलाश में मुंबई आ जाती है। इधर आफ्ताब के जो पिता हैं वो वसई में रहते ज़रूर थे, लेकिन काम करते थे मुंबई में। आफ्ताब का छोटा भाई भी इस दौरान में मुंबई में आ गया, वहीं उसकी नौकरी लग गई। अब आफ्ताब भी मुंबई आ गया। इसके बाद श्रद्धा से मुलाकात हुई, फिर दोनों ने एक कॉल सेंटर में मलाड के पास नौकरी की। अब वहाँ दोनों रोज़ मिलने लगे, दोस्ती प्यार में बदली। इसी के बाद फिर दोनों ने तय किया कि हम लोग अपना एक अलग-अलग रहने की बजाय एक घर लेते हैं किराए पे और उसी में साथ रहेंगे, जिसे हम लोग लिव इन भी कहते हैं।
अब दोनों रहने लगे, कुछ दिन बीता, तभी श्रद्धा ने अपने घर वालों को पहली बार बताया कि वो मुंबई में आफ्ताब नाम के एक लड़के के साथ लिव इन में रहती है और वो उससे शादी करेगी। अब आफ्ताब, उसका रिलीजन अलग, मुस्लिम, वो एक खोजा मुस्लिम है। बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि आफ्ताब का धर्म रिलीजन क्या है। हालांकि किसी क्राइम में क्रिमिनल के रिलीजन से कोई लेना देना नहीं होना चाहिए, क्योंकि मेरी नज़र में मुजरिम का सिर्फ एक ही होता है कि वो मुजरिम है। लेकिन आफ्ताब वैसे पारसी भी नहीं है, वो एक मुस्लिम है और खोजा मुस्लिम है। हालांकि खोजा मुस्लिम की तादाद पूरी दुनिया में सिर्फ सात लाख है। खोजा मुस्लिम शिया भी होते हैं, सुन्नी भी होते हैं, तो वो एक खोजा मुस्लिम है। ये कारोबारियों का एक समुदाय हुआ करता था, फोर्टीन सेंचुरी में वहीं से ये धर्म फिर निकला। और इनमें बहुत सारी चीज़ें शियाओं से ही मिलती हैं, सुन्नी से ही मिलती है, कुछ इसमें हिंदू धर्म से जो कुछ चीज़ें हैं वो भी खोजा मुस्लिम को लोग करते हैं। जैसे स्वामी नारायण की पूजा करती हैं खोजा मुस्लिम जो औरतें ख़ास तौर पर हैं, बच्चा पैदा होने पर वो छठी मनाते हैं, जो आमतौर पर शिया सुन्नी नहीं मनाते हैं। खोजा मुस्लिम का की मस्जिद अलग होती है, उनका कब्रिस्तान अलग होता है। तो ये खोजा मुस्लिम को बिलोंग करता है। हालांकि आफ्ताब के अगर स्टेटस को देखें आप फेसबुक पर और बाकी जगह पे, तो एक अजीब क्या कहें इसको, वहाँ उसने रिलीजन के कॉलम में लिखा है ह्यूमैनिटी, यानी मानवता। जो शख्स मानवता के टुकड़े कर रहा है वो अपनी रिलीजन के कॉलम में मानवता है और ह्यूमैनिटी लिखा हुआ है। खैर, दोनों मुंबई में मिलते हैं, लिव इन में रहने लगते हैं। श्रद्धा के माँ बाप इसका विरोध करते हैं कि वो मुस्लिम हैं, वो हिंदू और कोली बिरादरी से ताल्लुक़ रखते हैं ये लोग। इसके बाद श्रद्धा धीरे धीरे अपने माँ बाप से दूर हो जाती है, क्योंकि उसे लगा कि ये उसके प्यार के दुश्मन हैं। लेकिन ट्वेंटी ट्वेंटी में, दो हज़ार बीस में कोरोना आ चुका था। श्रद्धा की माँ को कोरोना हो जाता है, माँ की मौत हो जाती है। श्रद्धा के पिता उससे ज़्यादा बात नहीं करते थे, माँ ही बात करती थी। माँ की मौत के बाद श्रद्धा फिर अपने घर गई, पिता से मिली, पिता से कुछ बातचीत हुई, लेकिन बहुत कम। अब वो वापस फिर मुंबई में रहने लगी। इस दौरान में अब जो आफ्ताब था, साथ में रहने के दौरान दोनों में अब झगड़ा शुरू हुआ। झगड़े की वजह यह थी कि आफ्ताब ना कुछ कमाता ना पैसे लाता, वो डिपेंडेंट था पूरी तरह से एक तरह से श्रद्धा पर। वो नौकरी करती, बेचारी घर भी चलाती, घर के सामान किराए पे ले रही थी सारे ईएमआई पर, और वो ईएमआई का इंस्टॉलमेंट भी वो अपने ही बैंक के खाते से देती थी। आफ्ताब कुछ करता धरता था नहीं, तो यहीं से लड़ाई और झगड़े की शुरुआत हुई। <clears throat> क्योंकि कहते हैं खाली पेट इश्क नहीं होता, और इसी वजह से अब दोनों में झगड़ा शुरू हो गया। धीरे धीरे मारपीट भी होने लगी, आफ्ताब पीटता। तेईस नवंबर दो हज़ार बीस को पहली बार सबसे ज़्यादा बुरी तरह से पीटा था आफ्ताब ने श्रद्धा को। उसके बाद श्रद्धा ने अपने दोस्तों से मदद मांगी, वो उसे हॉस्पिटल ले गए, एडमिट किया। फिर उसने एक पुलिस स्टेशन में, तिकुंज पुलिस स्टेशन में रिपोर्ट लिखाई, और तेईस नवंबर दो हज़ार बीस की उस रिपोर्ट में बाकायदा श्रद्धा ने लिखा था कि आफ्ताब मुझे मारता पीटता और उसने मुझे धमकी दी है कि वो गला घोंट कर मुझे मार देगा, फिर मेरे लाश के टुकड़े करेगा और उसके बाद उन टुकड़ों को फेंक देगा।
और देखिए कि डेढ़ साल के बाद आफ्ताब ने ठीक ऐसा ही किया। लेकिन जब वो अस्पताल में भर्ती थी, पुलिस कंप्लेंट लिखाई, <coughs> तो आफ्ताब ने फिर श्रद्धा से माफ़ी मांगी <coughs> और उसको ब्लैकमेल किया। कहा कि अगर तुम मेरे पास लौट कर नहीं आओगी तो मैं खुदकुशी कर लूँगा। <clears throat> श्रद्धा ने यह गलती की, वो लौट कर आफ्ताब के पास आ गई। इसके बाद भी इन दोनों के बीच झगड़ा चलता रहा। श्रद्धा चाहती थी कि आफ्ताब उससे शादी कर ले। आफ्ताब शादी के लिए लगातार टाल रहा था, लेकिन इस झगड़े और पुलिस कंप्लेंट के बाद आफ्ताब को कहीं ना कहीं एहसास हो गया था कि अगर उससे साफ पता चल गया कि मैं शादी नहीं करूंगा तो मुझे छोड़कर जा सकती है। अब आफ्ताब शादी भी नहीं करना चाहता था, लेकिन यह भी नहीं चाहता था कि श्रद्धा उसे छोड़कर जाए, शायद उसका मेल ईगो हिट करता, हट करता। तो वो लगातार उलझा रहा था। <coughs> इधर श्रद्धा उसे लगातार फोर्स कर रही थी शादी करने के लिए। धीरे धीरे आफ्ताब को ये यकीन होने लगा था कि एक दिन श्रद्धा उसे छोड़कर चली जाएगी और वो कभी भी नहीं चाहता था कि वो छोड़कर जाए। तब उसे लगा कि एक काम करते हैं, ये मुझे छोड़ेगी भी नहीं, मुझे इससे शादी भी नहीं करनी पड़ेगी, इसे मार डालते हैं। और इसके बाद उसने प्लानिंग करनी शुरू की। अब तक 2022 का साल आ गया था, मई का महीना था, 3 मई को ईद थी। ईद से पहले आफ्ताब ने श्रद्धा से कहा कि वो उसे घुमाने के लिए हिमाचल प्रदेश ले जाएगा। श्रद्धा को ट्रैवल का बड़ा शौक था, वो सोलो ट्रैवल थी, मतलब अकेले घूमना उसे शौक था, पहाड़ियों पर जाना, अलग अलग जगहों पे देखना। वो खुश हो गई कि चलो हिमाचल प्रदेश देखेंगे। इसके बाद दोनों 8 मई को हिमाचल प्रदेश में एक तोश नाम का छोटा सा इलाका गांव है, वहां पहुंचते हैं। वहां के हो, होटल में चेक इन करते हैं और वहीं रहते हैं। अब आफ्ताब की पहली कोशिश श्रद्धा को उसी हिमाचल प्रदेश में मारने की थी। उसे लगा हिमाचल प्रदेश है, यहाँ पहाड़ी है, खाई है, कहीं सुनसान जगह पर मौका मिलेगा, धक्का दे देंगे पहाड़ियों से, नीचे गिर जाएगी। लेकिन इत्तेफाक की बात है कि उसे कोई मौका नहीं मिला। अब वो दिन बीत रहे हैं, मौका मिल नहीं रहा। इसी दौरान में उसी हिमाचल प्रदेश के तोश इलाके में आफ्ताब की एक शख्स से दोस्ती होती है। उस शख्स का नाम था बद्री। बातचीत में पता चला कि बद्री दिल्ली का है। फिर बद्री ने यह भी बताया कि वो दिल्ली में छतरपुर पहाड़ी इलाके में रहता है। अब आफ्ताब ने उससे पूछा कि दिल्ली का लोकेशन, वो जहाँ रहता उसकी क्या खासियत। तब उसने बताया कि छतरपुर पहाड़ी, वहाँ से कुतुब मीनार करीब है, वहाँ से मेहरौली है, मेहरौली के जंगल हैं, मैदान गढ़ी है, मैदान गढ़ी के तालाब हैं, और ये दिल्ली का एक बिल्कुल कोने का इलाका है, सुनसान इलाका भी है, जंगल से भी घिरा हुआ है, और यहाँ ज़्यादातर फार्म हाउस हैं। फार्म हाउस ऐसी जगह पे होती है जहाँ पे ज़्यादातर सन्नाटा होता है, क्योंकि लोग फार्म हाउस वहीं बनाते हैं जहाँ शहर के शोर शराबे से दूर कुछ पल वो सुकून के बिता पाएँ।
बद्री से ये सब सुनकर आफ्ताब को लगा कि यार ये तो बेहतरीन जगह है, उसके जो अपना काम करना है जो हिमाचल में हो नहीं पा रहा है, कि अगर मैं दिल्ली जाऊं और छतरपुर के उस इलाके में कहीं रहूं और वो जंगल बाकी चीज़ें देख लूं तो वहाँ मौका मिल सकता है। अब बद्री को उसके इस दिमाग में क्या चल रहा है इसकी कोई जानकारी नहीं है। इसी के बाद अब उन दोनों को वो हिमाचल से ही मुंबई लौटना था, लेकिन आफ्ताब अचानक श्रद्धा से कहता है कि एक काम करो, चलो हम लोग दिल्ली चलते हैं, फिर दिल्ली से मुंबई जाएंगे। पहले श्रद्धा तैयार नहीं होती, उसे नौकरी भी करनी है, लेकिन वो कहता है दो तीन दिन की बात है, दिल्ली में रहते हैं फिर उसके बाद जाएंगे। अब वो दिल्ली आया, दोनों पहाड़गंज में के एक होटल में रुके, फिर इसके बाद ये साउथ दिल्ली के गेस्ट हाउस में रुके। इस दौरान आफ्ताब दिन में निकलता और जाकर उस छतरपुर पहाड़ी के इलाके की रैकी करता, घूमता, और फिर उसने बद्री को कांटेक्ट किया। बोला हम दिल्ली में हैं, कुछ दिन यहाँ होटल गेस्ट हाउस में रहना महंगा है, तो हम चाहते हैं किराए का घर मिल जाए। मैं ये भी चाहता हूँ कि हम लोग दिल्ली शिफ्ट हो जाए, यहाँ गुरुग्राम में अच्छी अच्छी IT कंपनियाँ हैं, एमएनसी है, मल्टीनेशनल कंपनियाँ हैं, यहाँ सैलरी भी ज़्यादा है। तो बद्री ने उसकी मदद की कि ये ट्रैवल बल्कि जो जितने भी हैं जो घर वर दिलाते हैं तो वहाँ मिलो। अब ये जाकर छतरपुर पहाड़ी इलाके में घूमने लगा। ये इलाका उसको देख कर लगा कि यहाँ तो ठीक है, सन्नाटा है, पास में जंगल भी है। फिर उसने एक घर ढूंढना शुरू किया जो कोने में हो, और आखिरकार उसे एक घर मिल गया। पंद्रह मई को उसने छतरपुर पहाड़ी इलाके में एक घर किराए पर ले लिया। इसके बाद वो और श्रद्धा दोनों वहाँ शिफ्ट हो जाते हैं, जो भी उनके पास थोड़े बहुत सामान थे। फिर वो श्रद्धा से कहता है कि देखो तुम्हारे भी माँ बाप से बात होती नहीं है, बनती तो है नहीं, बल्कि बाप और भाई था श्रद्धा के घर में अब, और मैं भी अपने परिवार से दूर ही रहता हूँ, मुंबई में हमारा कोई है नहीं, यहीं नौकरी करते हैं, यहीं घर बसाते हैं। श्रद्धा भी इस बात के लिए तैयार हो जाती है, लेकिन आफ्ताब के दिमाग में तो कुछ और चल रहा था। पंद्रह तारीख को घर शिफ्ट करता है और ज़्यादा इंतज़ार नहीं करता। अट्ठारह मई की तारीख आती है और अट्ठारह मई की रात को ही वो श्रद्धा का कत्ल कर देता है। कत्ल करने के बाद अठारह मई की रात करीब आठ से दस के बीच उसने श्रद्धा को उसके सीने पर बैठकर उसका गला दोनों हाथों से दबाकर मारा था। कत्ल करने के बाद उस लाश को वो बाथरूम में ले जाता है, बाथरूम में रख देता है। फिर जोमेटो से खाना मंगाता है, खाना खाता है, आराम से सो जाता है जैसे कुछ हुआ नहीं है। अगले दिन वो सुबह नाश्ता करता है, उसके बाद बाज़ार जाता है। बाज़ार से एक 300 लीटर का फ्रिज ख़रीदता है, एक आरी ख़रीदता है, कुछ पॉलीथीन ख़रीदता है, वापस घर आ जाता है। घर आने के बाद दोपहर के बाद बाथरूम में बैठता है, लाश के टुकड़े करने का काम शुरू करता है। कई घंटे करता है, फिर थक जाता है। इस दौरान में वो शावर, नल सब ऑन रखता है ताकि जो वेस्ट है वो सब बहता जाए, नाली से निकल जाए। ये सब करने के बाद फिर रात हो जाती है, फिर रात को वो जोमेटो को ऑर्डर देता है, फिर खाना खाता है। जो टुकड़े उसने जो कर डाले थे उसको पॉलीथीन में डालता है और फ्रिज के जो ऊपरी हिस्सा है, फ्रीज़र, उसके अंदर रखता है।
बाकी जो लाश के टुकड़े अभी पूरे हुए नहीं हैं, फ्रिज के इसने सारे ट्रे निकाल दिए बाहर, खाली एकदम, और वो बाकी के लाश निचले हिस्से में रख देता है। फिर उसके बाद अगली सुबह होती है, फिर ये सुबह से लग जाता है, लाश के टुकड़े करता है। अब बारी बारी से ये जो फ्रीज़र में रखता था टुकड़े, उसको कभी नीचे करता, जो नीचे थे उसको फ्रीज़र में डालता, ताकि वो सब फ्रोज़न हो जाए और लाश से बदबू भी ना आए। मई का महीना था, याद रखे, गर्मी भी थी। तो अब ये सारी चीज़ें वो कर रहा है लगातार, और दो तीन से तीन दिन लगाए उसने टुकड़े करने के लिए। इसके बाद रैकी तो वो कर चुका था। 21 से और 22 मई की रात पहली बार वो बैग में पॉलीथीन के सबसे कम टुकड़े रखता है। पहला दिन था, डर भी था। और उसके बाद वो निकलता है, महरौली के जंगल जाता है, वहाँ ठीक टुकड़ों को फेंक कर चला आता है। देखता किसी ने रोका टोका नहीं। इसके बाद ये सिलसिला चल पड़ता है। अगले 20 दिन तक, करीब 4 से 5 जून तक, वो 18 से 22 टुकड़े जो पॉलीथीन बनाए थे उसने, उनको एक एक करके फेंक देता है। फेंकने के बाद जब सारे टुकड़े निकल गए, घर से सारे सबूत मिट गए, पूरे घर की वो रोज़ सफाई करता, बाकायदा एसिड से, बाकी चीज़ों से, और पूरे घर को साफ सुथरा कर दिया ताकि कोई सबूत ना मिले। लेकिन वो भागता नहीं, उसी घर में रहता। अब इधर ये है कि कोई पूछ भी नहीं रहा। धीरे धीरे वक्त बीत रहा है, मई से जून, जून से जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, और वो बेखौफ यहाँ रह रहा है। इधर इसने दो काम और किए। जब श्रद्धा का कत्ल कर दिया तो अब श्रद्धा के तो बहुत सारे दोस्त थे, इंस्टाग्राम पे भी वो एक्टिव थी, फेसबुक पे भी एक्टिव थी, उसके अपने व्हाट्सअप के स्टेटस भी थे जो वो बदलती रहती थी, डीपी बदलती रहती थी। तो उसे लगा कि लोग कहीं पता ना लगा लें, तो उसने श्रद्धा के मोबाइल पे अब जितने भी उसके सोशल मीडिया पे लोग मैसेज करते, ये श्रद्धा बन के उसका रिप्लाई करता। ये सिलसिला उसने मई, जून, जुलाई तक बरकरार रखा। इस दौरान में श्रद्धा के मोबाइल, उनके जो नेट बैंकिंग था, उससे पैसे भी निकालता रहा।
का आरोपी aftab poonawalla बिल्कुल शांत खड़ा नजर आ।
लेकिन फिर जुलाई आते आते उसने अब श्रद्धा के मोबाइल से लोगों को रिप्लाई करना बंद कर दिया। अब जब बंद किया तो बहुत सारे दोस्त जो श्रद्धा को लगातार टच में रहते थे, उन्होंने कहा कि जुलाई ख़त्म, अगस्त आ गई, श्रद्धा सामने नहीं आ रही है, सितंबर आ गया। तो उन्हें फिर फिक्र हुई। उन्हीं में से एक दोस्त ने फिर श्रद्धा के भाई को फ़ोन किया और कहा कि पिछले दो ढाई महीने से श्रद्धा मुझसे कांटेक्ट नहीं कर पा रही है, ऐसा पहली बार है, तो क्या तुम्हारे पास उसका कोई दूसरा नंबर है जिससे बात हो सके? उसके भाई ने कहा नहीं। भाई ने अपने पिता को ये बात बताई। अब पिता को पहली बार टेंशन हुई। उन्होंने भी देखा कि उसने इधर इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे या व्हाट्सअप के डीपी पे या स्टेटस पे कोई चीज़ अपडेट ही नहीं की है दो ढाई महीने से, और पहले ऐसा कभी नहीं हुआ। यहाँ पे असल में ये सिचुएशन थी कि श्रद्धा के पिता की बात श्रद्धा से नहीं होती थी।
लेकिन वो श्रद्धा की खैरियत जान लेते थे उसके सोशल मीडिया के अकाउंट से। कब श्रद्धा ने फेसबुक पे कुछ अपडेट किया, कुछ लिखा तो अच्छा आज यहाँ है, आज वहाँ गई थी, अच्छा आज उसने ये कपड़े पहने थे, डीपी देख लिया तो अच्छा ठीक है, उसने कुछ लिखा तो चलो वो ठीक है, सलामत है। तो इससे उनको उस तसल्ली हो जाती थी। लेकिन जब उन्होंने भी देखा कि दो ढाई महीने हो गए उसने कुछ चेंज नहीं किया तो उन्हें भी फिक्र हुई। इधर जब दोस्त ने कहा कि उससे भी कांटेक्ट नहीं, फिर उन्होंने कुछ उसके और दोस्तों के नंबर ढूंढे, उनसे कांटेक्ट किया तो सभी ने कहा कि हमारी तो बात ही नहीं हो पा रही है जून जुलाई के बाद से, ये सितंबर का महीना आ गया। तब श्रद्धा के पिता ने जाकर पुलिस में कंप्लेंट लिखाई। हालांकि उस वक्त महाराष्ट्र पुलिस थोड़ी एक्टिव होती तो शायद सितंबर में ही आफ्ताब पकड़ा जाता, लेकिन पुलिस ने कहा ठीक है, आफ्ताब आया, उसे यूं ही खाना पूर्ति की, पूछताछ की, उसने कह दिया कि श्रद्धा तो किसी और अपने बॉयफ्रेंड के साथ छोड़कर मुझे चली गई है और वो घर में अपना सारा सामान छोड़ गई, सिर्फ अपना फ़ोन ले गई थी। पुलिस ने उसको और ज़्यादा इंट्रोगेट भी नहीं किया, चला गया, छोड़ दिया। अब इतना ही करती पुलिस कि पिता ने कंप्लेंट में लिखाया था कि वो दिल्ली में है आफ्ताब के साथ, तो वो कम से कम दिल्ली पुलिस को ही वो कंप्लेंट भेज देते तो दिल्ली पुलिस जांच करती। लेकिन सितंबर अक्टूबर बीत गया, महाराष्ट्र पुलिस ने कोई कांटेक्ट ही नहीं किया। जब पिता बार बार गए तब नवंबर में महाराष्ट्र पुलिस जागी और उन्होंने 9 नवंबर को दिल्ली पुलिस को कांटेक्ट किया कि ये एक मिसिंग रिपोर्ट है और ये लड़का है जो छतरपुर पहाड़ी में रहता है, ये कंप्लेनेंट है, आप ज़रा देखो। तब दिल्ली पुलिस उस पर जांच करती है 9 तारीख को और 11 को अगले 48 घंटे के अंदर अंदर आफ्ताब को पकड़ लेती है और पकड़ते ही आफ्ताब उगल देता है कि हाँ मैंने श्रद्धा को मार दिया, लेकिन गुस्से में मारा, अचानक मारा, मैंने उसके टुकड़े किए, फेंक दिए। तो अब ये सारी चीज़ें तो पुलिस को उसने बता दिया। अगर यही सितंबर में हो जाता सोचिए तो शायद सबूत ढूंढने के लिए छः महीने इंतजार नहीं करना पड़ता, चौथे महीने में मिल जाता। लेकिन यहाँ पे पुलिस की लापरवाही थी। अब खैर पुलिस ने ये सारी चीज़ें कर ली। इस दौरान में आफ्ताब ने एक नोटबुक बनाया जिसमें वो बाकायदा नोट करता था लाश के कितने टुकड़े किए, कौन से टुकड़े को कहाँ फेंका। उसने एक रफ मैप बना रखा था कि किन किन इलाकों में वो गया, कहाँ कहाँ क्या क्या सबूत फेंके। ये दोनों चीज़ें मिली और इससे पुलिस को बड़ी मदद मिली। पुलिस ने इन दोनों चीज़ों के ज़रिए लाशों के टुकड़ों को समेटने में समेटने का काम किया और उन्हें बड़ी इससे अच्छी खासी कामयाबी भी मिली। तो अब आफ्ताब पुलिस की हिरासत में है। अब तक जो दिल्ली पुलिस के सोर्सेज हैं उनके हिसाब से जौ का हिस्सा जबड़े का, कलाई से कोहनी के बीच का हिस्सा, ये घुटनों और जांघ के बीच का कुछ हिस्सा, रीढ़ के हड्डी के नीचे का कुछ हिस्सा, मतलब ये सारी हड्डियां बरामद हुई हैं। मेहरौली के जंगल से, आपके मैदानगढ़ी के तालाब और वहाँ के मैदानी इलाके से, और कुछ चीज़ें गुरुग्राम से। ये सभी सीएफएसएल लैब में भेजी जा चुकी हैं। रिपोर्ट आने में भी लगता है कि दो चार दिन और लगेगा। पॉलीग्राफ टेस्ट हो चुका है दो दिनों में। अब नार्को टेस्ट की बारी है। नार्को टेस्ट के ज़रिए असल में होना ही है कि क्या होता है कि किसी भी क्राइम में, यह हमेशा याद रखिए, मुजरिम कुछ लेके जाता है और कुछ छोड़ कर जाता है। हर हर क्राइम के साथ ये जुड़ी हुई चीज़ है। जैसे यहाँ पे आफ्ताब ने घर के अंदर कत्ल किया, सारे टुकड़े लाश के, बाकी जो कपड़े थे, सबूत थे, वो सब घर के बाहर लेकर गया और वो उसने बाहर डंप कर दिया। तो मुजरिम जो लेके जाता है बाहर, उसको ढूंढने का काम होता है पुलिस का, और जो छोड़ कर जाता है उसको ढूंढने का काम होता है फॉरेंसिक एक्सपर्ट्स का। छोड़ कर क्या जाता है वो? अपने फिंगरप्रिंट्स, अपने डीएनए सैंपल, अलग अलग चीज़ें जिससे आप फॉरेंसिक एविडेंस के ज़रिए आप साबित कर सकें कि हाँ ये मुजरिम है। तो जो बाहर की चीज़ें हैं, चाहे वो लाश के टुकड़े हैं, ये पुलिस ने ढूंढा, ढूंढने की अब भी कोशिश है। घर के अंदर फॉरेंसिक की टीम लगी हुई है। अब इन दोनों चीज़ों से मान लीजिए कि ना मिले कुछ, केस मजबूत नहीं हो रहा, तो तो तीसरी भी चीज़ होती है एक, उस मुजरिम का दिमाग, कि उसके, क्योंकि हर मुजरिम जो भी कुछ करता है उसके सारे राज उस दिमाग में होते हैं। अब उसके दिमाग में कैसे घुसा जाए, तो घुसने के लिए फिर वही है नार्को टेस्ट, पॉलीग्राफ टेस्ट। तो नार्को के ज़रिए अब आफ्ताब को नीम बेहोशी की हालत में उससे वो सवाल पूछे जाएंगे कि उसने क्यों मारा, कब मारा, लाश के टुकड़े कहाँ कहाँ फेंके, हथियार कहाँ फेंके, श्रद्धा के कपड़े कहाँ फेंके, इन 20-22 दिनों में उस दौरान उसने क्या किया, इन सारे चीज़ों के जवाब नार्को टेस्ट के ज़रिए सामने आ सकते हैं। हालांकि यहाँ आपको ये भी बता दूं कि ज़रूरी नहीं है कि नार्को टेस्ट में भी आफ्ताब सच बोले। आरुषि केस में भी जो कृष्णा और बाकी सर्वेंट थे उनका नार्को हुआ था, कोई फ़ायदा नहीं हुआ। अबू सालेम का नार्को हुआ था। अबू सालेम तो नार्को में शायद वैसे होश में जितना सच बोल गया, नार्को में उतना ही झूठ बोला उसने। नार्को में उससे पूछा गया था कि मोनिका जो तुम्हारे साथ आई है उस वक्त, इनको पुर्तगाल से लाया गया था डिपोर्ट करके, जिससे ये शादी कर चुका है, तो ये नार्को में मुकर गया था कि मोनिका नाम की किसी लड़की को मैं जानता ही नहीं हूँ। तो ये नार्को का हाल है। तेलगी केस में भी नार्को फ्लॉप रहा था। तो नार्को टेस्ट ज़रूरी नहीं कि कामयाब ही हो, लेकिन हाँ नार्को के ज़रिए अगर आफ्ताब कुछ सबूत के बारे में बता दे कि मैंने ये हथियार यहाँ फेंका, आरी यहाँ फेंकी, कपड़े यहाँ फेंके, कुछ टुकड़े यहाँ फेंके, सर यहाँ फेंका, तो वो एक एविडेंस मजबूत हो सकता है। दिल्ली पुलिस उसको आगे कोर्ट में ले जाकर एक पुख्ता केस तैयार कर सकती है। तो अब नार्को भी होना है। तो कुल मिलाकर जो ये पूरी कहानी है, वो कहानी एक लड़का लड़की के प्यार से शुरू होता है, फिर लिव इन पे जाता है, फिर शादी की बात लड़की करती है, लड़का नहीं करना चाहता, फिर लड़के का मेल ईगो आता है कि वो मुझे छोड़कर चली जाएगी, फिर हमारा फाइनेंशियली क्या होगा, और इन सारी चीज़ों के लिए वो प्लान करता है, फिर कत्ल करता है, और इसके बाद लाश के टुकड़ों को अलग अलग जगहों पे फेंकता है, और छः महीने तक उसी घर में रहता, भागता भी नहीं है, क्योंकि उसे शायद ये यकीन था कि श्रद्धा चूँकि उसके घर वाले से वो बात नहीं करती थी और कोई पूछेगा नहीं, ढूंढेगा नहीं, तो किसी को पता ही नहीं चलेगा, और इसीलिए वो बेखौफ यहाँ पर रह रहा था और कहीं भागने की कोशिश भी नहीं की। लेकिन आखिर में श्रद्धा के दोस्तों की वजह से ये केस खुला, उनके पिता ने कंप्लेंट की और तब जाकर अब ये सारी चीज़ें आपके सामने हैं।
तो ये आफ्ताब और श्रद्धा केस की पूरी कहानी थी। इसमें आगे बाकी जो भी होगा, अपडेट्स होंगे, वो मैं आपको बताता रहूंगा। फिलहाल शुक्रिया। हेलो।